तो कैसे हैं सिक्सर के चाहने वाले, विकेट के मतवाले, क्रिकेट के दीवाने? उम्मीद है कि ना आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं वुमेन्स प्रीमियर लीग 2023 Eliminator Match. मतलब जो टीम यह मैच जीतेगी वो तो पहुंच जाएगी फाइनल में, लेकिन जो टीम यह मैच हारेगी ना उसका किस्सा कहानी यहीं पे ख़त्म हो जाएगा। उनको बोल दिया जाएगा अलविदा, आप अगले साल आना और अच्छी तैयारी के साथ। दोस्तों इस Eliminator Match में आप सबको पता है Mumbai Indians women's versus UP Warriors की टीम है। अगर हम यहाँ पे मुंबई इंडियंस वुमेन्स की बात करें तो लगातार सभी मैचों में बढ़िया परफॉर्मेंस करी है, बस एक दो मैच आ रही है। वहीं यूपी वॉरियर्स की बात करें तो जो इनकी कहानी रही है कुछ इस तरह से रही है, एक जीते हैं एक हारे हैं। लेकिन यूपी वॉरियर्स वुमेन्स को पता है यहाँ से जीत हार का सिलसिला नहीं चलना चाहिए, यहाँ पे सिर्फ जीत जीत का सिलसिला चलना चाहिए, क्योंकि जीत हार हुई तो कहानी तो खत्म हो जाएगी। तो कहानी खत्म क्यों करवाना, चैंपियन बनने के करीब है तो चैंपियन बनने की कोशिश भी करेंगे। मुंबई इंडियंस वुमेन्स बोलेगा अच्छा हमने जीत के साथ शुरुआत करी, हमने पूरे टूर्नामेंट में बढ़िया परफॉर्मेंस करी और हमें हरा के तुम चैंपियन बनोगे, तुम फाइनल में जाओगे, हम तो ऐसे होने न देंगे। वैसे अगर हम बात करें जो दो मैच लीग के इन दोनों टीमों के बीच में खेला गया, पहला जो मैच था उसे मुंबई इंडियंस ने यूपी वॉरियर्स को एक तरफा हराता है, लेकिन दूसरे मैच में सेम यूपी वॉरियर्स वैसे करता है, मुंबई इंडियंस को एक तरफा मैच में हराता है और ले लेता है बदला। तो यूपी वॉरियर्स बोलेगा ओ मुंबई इंडियंस की छोरियां, तुमने हमें एक मैच हराया, अगले मैच में हमने बदला ले लिया। तो मुंबई इंडियंस वुमेन्स बोलेंगे कोई नहीं, इस बारी पहला मैच हम जीते, दूसरा तुम जीते, तीसरा हम जीतेंगे, जो Eliminator Match है। तो लेकिन दोस्तों आप सबको पता है इतना आसान नहीं होने वाला किसी एक टीम को जीतना, लेकिन कोई एक तो जीतेगा ना, कोई एक हार जाएगा, तो कौन जीतेगा कौन हारेगा, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए। बस करना क्या है, आपको पूरी वीडियो बिना स्किप करे हुए देखनी है। तो चलो फिर जल्दी से स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना। क्यों बनता है? क्योंकि आपका भाई आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करता है और आपको ये भी पता है मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी थोड़ी ना हूँ, मैं तो आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अपने भाई का सपोर्ट अगर आप ना करेंगे तो कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए? ना जी ना, कोई भी ना आएगा। और करना क्या है भाई साहब, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। और हाँ, अगर आपको सभी मैचों में फ़ायदे में रहना रहना है फ़ायदे में, तो मेरा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि जिन लोगों ने पहले से ज्वाइन किया वो तो काफ़ी फ़ायदे में, काफ़ी ज़्यादा मज़े में। तो आप पीछे क्यों हो? अगर आपको भी सभी मैचों में रहना है फ़ायदे में तो ज्वाइन कर डालो मेरा टेलीग्राम। बस एक ही चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पर बहुत ही नकली टेलीग्राम चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और किसी टेलीग्राम ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग ये जो मैच है ना, फ्राइडे 24 मार्च इंडिया टाइम अनुसार 7:30 पीएम से आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हैं। यह मुकाबला खेला जाएगा doctor D Y Patil sport academy Mumbai में। यहाँ के मैदान पे जो वुमेन्स प्रीमियर लीग चल रही है इसके 10 मैच खेले गए। 10 मैच में से 2 मैच में क्या हुआ टारगेट डिफेंड, और 8 मैच में क्या हुआ टारगेट चेज। मतलब यहाँ के मैदान पे ज़्यादा मैचों में क्या, ज़्यादा मैचों में क्या कह सकते हैं, लगभग सभी मैचों में क्या हुआ है टारगेट चेज हुआ है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का वन सिक्सटी फोर, एक रन। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 166 एक रन। टारगेट चेज की बात करें 158, एक के नीचे स्कोर बनेगा। 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 174, एक प्लस स्कोर बनेगा। 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 158 से 174 के बीच में स्कोर होगा तो आप समझ जाना अभी जो मामला है ना ये तो बराबरी का आ गया, चेज भी हो सकता और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग यहाँ के मैदान पे जो शुरू में आपको मैच हो रहे थे वो थोड़ा सा हाई स्कोरिंग देखने को मिले, अभी फिर बीच में मीडियम स्कोरिंग, अभी क्या हो गया लो स्कोरिंग देखने को मिल रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है ना वो ड्राई है। जब ड्राई सरफेस होता है, जब पिच फ्रेश होता है तो जो बॉल होता है ना बैट पे काफ़ी ज़्यादा अच्छे से आता है, लेकिन जब पिच टूट जाता है ड्राई सरफेस का तो होता क्या है कि जो स्पिनर्स गेंदबाज है ना उनको काफ़ी ज़्यादा टर्न मिलता है, घुमाव मिलता है, जो उनकी बॉल होती है बैट पे रुक कर आती है तो बल्लेबाजी करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। और जो तेज़ गेंदबाज थोड़ा सा वेरिएशन करते हैं, नकल बॉल स्लोवर बॉल का इस्तेमाल करते हैं, जब पिच टूट जाता है तो उनको भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ से परचेस मिलता है, विकेट मिलते हैं, उनके सामने रन बनाना मुश्किल होता था। अभी यहाँ की जो पिच है ना उसकी कंडीशन वही चुकी है, ड्राई सरफेस है, पिच टूट चुका है, इसलिए जो बॉल होता है बैट पे रुक कर आता है। बाउंड्री लेंथ की बात करें तो मीडियम है, लेकिन जब पिच टूट जाता है तो बाउंड्री लेंथ का ज़्यादा फर्क पड़ता नहीं है, क्योंकि चौके छक्के लगाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। जब तक बॉल न्यू होती है तब तक बैट पे अच्छे से आती है, लेकिन जब एक बार बॉल यूज हो जाती है पाँच छः सात आठ ओवर के बाद तो वो जो बॉल होता है काफ़ी ज़्यादा फंसने लगता है। इसलिए जो आज का मैच है ये भी आपको मीडियम स्कोरिंग या फिर लो स्कोरिंग देखने को मिल सकता है। अगर हम आज के मैच में पावर प्ले स्कोर की बात करें तो 37 से 42 के बीच में देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 160 से 175 के बीच में देखने को मिल सकता है। और अगर हम यहाँ के मैदान पे दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो मुंबई इंडियंस वुमेन्स ने पांच मैच खेला, जिसमें से तीन मैच जीता, दो मैच हारे। मतलब मुंबई इंडियंस वुमेन्स यहाँ के मैदान पे एक मैच जीत रही है, एक मैच हारे। यूपी वॉरियर्स की बात करें तो यहाँ पे चार मैच खेला, दो जीते दो हारे, मतलब इनकी भी यही कहानी है, यहाँ के मैदान पे एक जीत रहे हैं एक हार रहे। कौन? यूपी वॉरियर्स जो वुमेन्स है। और भाई लोग Mumbai Indians versus UP Warriorz के बीच में यहाँ के मैदान पे एक बार आमना सामना हुआ और उस मैच को जो यूपी वॉरियर्स की टीम थी मुंबई इंडियंस वुमेन्स को धो डालती, कहती है ओ बहन जी हमसे ना जीत पाओगे यहाँ के मैदान पे मैच वाइज। तो मतलब यूपी वॉरियर्स की टीम नवी मुंबई यानी doctor DY Patil sport academy में भारी पड़ी है किसके? मुंबई इंडियंस के ऊपर। तो भाई लोग आज के मैच में क्या होगा, क्या यूपी वॉरियर्स फिर से इस मैदान पे मुंबई के ऊपर भारी पड़ेगा? मुंबई इंडियंस वुमेन्स बोलेगी ना जी, जो आंकड़े होते हैं ना टूटने के लिए बनते हैं, पिछला जो रिकॉर्ड बनाया था यूपी वॉरियर्स ने उसको हम आज तोड़ देंगे। तो चलो जानते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे मुंबई इंडियंस वुमेन्स की, जिन्होंने अपने खेले गए आठ लीग के मैचों में छह मैच जीता, बारह पॉइंट के साथ यहाँ पे पहुंचे। थोड़ा सा रन रेट इनका कम रह गया, नहीं तो सीधा फाइनल में पहुंच जाते। रन रेट थोड़ा सा दिल्ली से नीचे रहा, इसलिए इनको Eliminator Match खेलना पड़ रहा है। अगर हम यहाँ पे इनकी जो ओपनिंग जोड़ी है उसकी बात करें, यास्तिका भाटिया और हेली मैथ्यूज। हेली मैथ्यूज की बात करें तो शुरुआत के तीन चार मैचों में बहुत अच्छी शुरुआत करी, लेकिन उसके बाद एक आधा मैच में चल रही है, एक आधा मैच में नहीं चल रही है। सेम यास्तिका भाटिया की बात करें, पिछले तीन चार मैचों से एक आधा मैच में बढ़िया परफॉर्मेंस कर रही है, एक आधा मैच में नहीं कर पा रही। नेट स्काइवर ब्रंड की बात करें और हरमन प्रीत कौर की बात करें तो अगर हम इनकी कहानी की बात करें तो इन्होंने भी पिछले पिछले दो तीन मैचों से उस तरह से परफॉर्मेंस नहीं करी है जिस तरह से पहले लगातार परफॉर्मेंस करती जा रही है, लेकिन ये बड़ी प्लेयर है, बड़े मैचों में बढ़िया परफॉर्मेंस करती है। एमिलिया केर की बात करें तो ये बढ़िया बल्लेबाजी भी कर रहे हैं, गेंदबाजी भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया कर रहे हैं। अगर हम यहाँ पे मुंबई इंडियंस वुमेन्स की बल्लेबाजी की बात करें तो शुरू के टॉप फाइव बल्लेबाज है ना, वो काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है, काफ़ी अच्छे फॉर्म में है। बाकी अगर हम इनकी गेंदबाजी की बात करें तो जो इनके ऑलराउंडर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा इनको बैलेंस देते हैं। अगर हम यहाँ पे मैथ्यू हेली मैथ्यूज की बात करें तो आप सबको पता ज़बरदस्त बल्लेबाजी करती है, लेकिन इसके साथ साथ गेंदबाजी भी काफ़ी ज़्यादा खतरनाक करती है। नेट स्काइवर ब्रंड की बात करें तो आप सबको पता ये भी बल्लेबाजी तो ज़बरदस्त करती है, लेकिन साथ में गेंदबाजी भी काफ़ी ज़्यादा खतरनाक करती हैं। और एमिलिया कर भी दोस्तों अगर हम यहाँ पे बात करें तो दूसरे नंबर पे विकेट चटकाने के मामले में, मतलब गेंदबाजी खतरनाक करती है, साथ में बल्लेबाजी भी खतरनाक करती है। ये जो तीन ऑलराउंडर्स है ना मुंबई इंडियंस वुमेन्स को काफ़ी ज़्यादा बैलेंस दे रहे हैं। इसके अलावा एजी वोंग है, गेंदबाजी तो बढ़िया करती है, जरूरत पड़ने पर थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी करके जाती है। साइका इसहाक की बात करें, शुरू में बहुत अच्छी गेंदबाजी करी थी, विकेट निकाले थे, लेकिन पिछले तीन चार मैचों की बात करें, चार मैचों में सिर्फ एक विकेट निकाला है। शुरू के तीन मैचों में सॉरी चार मैचों में बारह विकेट निकाले थे किसने, साइका इसहाक ने। उसके बाद चार पांच मैचों में सिर्फ एक विकेट मिला तो मुंबई इंडियंस बोलेगा ओ बहन बहुत हो गया तुम्हारा, अभी सेलिब्रेशन, अभी अब फिर से विकेट निकालना स्टार्ट करो। बाकी हुमैरा काजी की बात करें, जिंती मानी कलूटा की बात करें तो इन दोनों ने ज़्यादा कुछ इंप्रेस नहीं किया। से सेम अमनजोत कौर की बात करें इन्होंने भी ज़्यादा कुछ इंप्रेस ना किया, लेकिन पूजा वस्त्राकर के आने के बाद इनकी गेंदबाजी और बल्लेबाजी में थोड़ा सा और डेप्थ होगी, क्योंकि पूजा भी एक बढ़िया ऑलराउंडर है जो इंडिया टीम के लिए खेला करती है। अगर हम यहाँ पे ओवरऑल मुंबई इंडियंस की बात करें, दो तीन खिलाड़ी ऐसी हैं जो पूरा टूर्नामेंट निकल गया, बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं करे, नहीं तो लगभग सभी खिलाड़ी ने एक टीम के तरीके अपनी टीम के लिए बढ़िया परफॉर्मेंस करी, तो तभी तो मुंबई इंडियंस आठ में से छः मैच जीत कर यहाँ पे आके पहुंची है। वहीं दोस्तों यूपी वॉरियर्स की बात करें तो इन्होंने जो अपने लीग के आठ मैच खेले उसमें चार जीते चार हारे, मतलब एक जीत एक जीत हार के साथ आए। क्यों? क्योंकि जो इनकी बल्लेबाजी ने कप्तान एलिजा हेली, एलिजा हेली लगातार सभी मैचों में बढ़िया परफॉर्मेंस करी, रन बनाए। तहलिया मैकग्राथ की बात करें तो टॉप रन गेटर हैं यूपी वॉरियर्स के लिए, मिडिल ऑर्डर में आती हैं, रन बनाती है, सिर्फ रन ना बनाती, तेजी के साथ रन बनाती है। ग्रेस हैरिस की बात करें, थोड़ा सा इनका फिटनेस का इशू रहा है, जब जब इन्होंने खेला तब तक बढ़िया बल्लेबाजी करी किसने, ग्रेस हैरिस ने। तो अगर हम इन तीनों को हटा दें, एलिजा हेली, तहलिया मैकग्राथ और ग्रेस हैरिस, जो हमारे इंडियंस लड़कियां हैं वो जो यूपी वॉरियर्स के लिए खेलती हैं वो बढ़िया परफॉर्मेंस ना कर पाए, मतलब इन विदेशी छोरियों का साथ न दे पाई अच्छे से, तभी इनको एक मैच जीतना पड़ा, एक मैच हारना पड़ा। अगर हम इंडियन छोरियों की बात करें जैसे श्वेता सेहरावत, श्वेता सेहरावत आई थी एक आधा मैच में बढ़िया पारी आई, नहीं तो सभी मैचों में फ्लॉप हो गए। किरण नावगिरे की बात करें तो इनकी भी एक आधा मैच में बढ़िया पारी आई, नहीं तो सभी मैचों में फ्लॉप हो गई। सेम दीप्ति शर्मा की बात करें, दीप्ति शर्मा जो है बल्लेबाजी से ज्यादा कुछ तो ना कर पाई, एक आधा मैच में ही बढ़िया पारी आई, नहीं तो बल्ले से ज्यादा कुछ कर ना पाए। लेकिन हाँ, दीप्ति शर्मा ने गेंदबाजी बहुत अच्छी करी और इनके पास सोफी स्केल्टन है। सोफी की बात करें तो जहां भी जाती है सबसे ज्यादा विकेट चटकाती है। सेम वुमेन्स प्रीमियर लीग में भी सबसे ज्यादा विकेट किसने चटकाए हैं, सोफी स्केल्टन है। सोफी और दीप्ति की जो जोड़ी थी ना स्पिन की, वो यूपी वॉरियर्स को बहुत हद तक मैचेस जीता है। बाकी अगर हम यहाँ पे राजेश्री गायकवाड़ की बात करें तो इनका भी थोड़ा सा फिटनेस का इशू है, एक आधा मैच, एक आधा दो मैच नहीं खेली, उससे पहले खेल ली थी, हालांकि इनको बहुत ज्यादा विकेट नहीं मिले।
हर मैच में एक आधा विकेट निकाले, थोड़ी सी महंगी साबित हुई, लेकिन ठीक ठाक है, अपना एक्सपीरियंस है तो इनके एक्सपीरियंस के होने की वजह से बाकी गेंदबाजों को हेल्प मिलती है। और शबनीम इस्माइल की बात करो तो शबनीम इस्माइल को जब ग्रेस हैरिस अनफिट होती है तब शबनीम इस्माइल को मौका मिलता है। शबनीम इस्माइल बढ़िया गेंदबाजी करती है, लेकिन प्रॉब्लम वही है कि चार विदेशी खिलाड़ियों को खिला सकते हैं, तो ग्रेस हैरिस या शबनीम इस्माइल दोनों में से कोई एक खेलती है, लेकिन शबनीम इस्माइल ने जब जब खेला बढ़िया गेंदबाजी करी। बाकी अंजलि सरवानी की बात करें, प्राशवी चोपड़ा की बात करें तो ये दोनों भी ना बहुत एवरेज गेंदबाजी करी, बहुत अच्छी गेंदबाजी ना कर पाए। सिमरन इसहाक बल्लेबाजी में इनको काफी ज्यादा मौके मिले, लगातार इनको मौके मिल रहे हैं, लेकिन सिमरन शेख बढ़िया बल्लेबाजी ना कर पाई। तो अगर हम यहाँ पे बात करें जो कहानी है यूपी वॉरियर्स की, चाहे बल्लेबाजी की बात कर लें या फिर गेंदबाजी की बात कर लें, बल्लेबाजी में तहलिया मैकग्राथ, ग्रेस हैरिस और कप्तान एलिजा हेली, ये तीनों बढ़िया परफॉर्मेंस कर रही हैं। गेंदबाजी की बात करें तो दीप्ति शर्मा बढ़िया गेंदबाजी कर रही हैं, सोफी स्केल्टन बढ़िया गेंदबाजी कर रही हैं, शबनीम इस्माइल को जब जब मौका मिला बढ़िया गेंदबाजी करी। अगर हम बात करें राजेश्वरी गायकवाड़ की या बाकी गेंदबाजों की, एवरेज परफॉर्मेंस करी, मतलब जो इनकी टीम थी ना आधी अधूरी कहानी जैसी रही, आधी टीम बढ़िया परफॉर्मेंस कर रही थी, आधी टीम बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं कर पा रही थी, इसीलिए एक मैच जीती एक मैच हारी। अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपेरिजन करें तो जो मुंबई इंडियंस वुमेन्स की टीम है ना वो यूपी वॉरियर्स से बेहतर नजर आ रही है, क्योंकि यूपी की जो टीम है वो आधी अधूरी कहानी सी है, मुंबई वुमेन्स की जो टीम है वो पूरी कहानी सी है। लेकिन हेड टू हेड में जैसा कि मैंने पहले बताया, एक मुंबई ने जीता तो एक यूपी ने जीता, तो यूपी की वो टीम है जिस दिन ये चलेगी ना सामने कोई भी टीम होगी तहलका मचा के रख देगी। तो मुंबई इंडियंस को वही तहलका रोकना है, तो क्या रोक पाएगी? चलो फाइनली जान ही लेते हैं जो ये मैच होगा कौन सी टीम कर पाएगी अपने नाम। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना, क्यों बनता है? क्योंकि आपको पता है मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी नहीं हूँ, मैं तो आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अपने भाई का सपोर्ट अगर आप ना करेंगे, कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए? ना जी ना, कोई भी ना आएगा। और करना क्या, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। तो सारी एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियमानुसार अगर हम इस मैच की बात करें, जो मैच है ना वो fifty fifty, fifty Mumbai Indians women's and fifty UP Warriorz. और दोस्तों मुझे भी ऐसा लगता है जो मैच है ना मुंबई इंडियंस वुमेन्स अपने नाम पे कर सकती है। लेकिन मैं आपको बोलूंगा, क्या बोलूंगा, मेरा टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए। क्यों ज्वाइन करना? क्योंकि इस मैच की जो फाइनल प्रेडिक्शन होगी ना वो आपको मेरे टेलीग्राम पर ही मिलेगी। वैसे भी जिन लोगों ने मेरा टेलीग्राम ज्वाइन किया वो तो बहुत ही फायदे में, काफ़ी ज़्यादा मजे में, तो आप पीछे क्यों हो? अगर आपको भी सभी मैचों में फायदे में रहना है तो मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर डालना है। बस एक चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ही नकली टेलीग्राम चैनल बना लिए गए और फिर ये मेरे नाम पे नकली टेलीग्राम चैनल बना के आपसे पैसे मांगते, पैसे की डिमांड करते हैं। भाई लोग, आप हमारे भाइयों, मैं आपसे पैसे कैसे मांग सकता हूँ? मेरा जो भी काम होता है बिल्कुल फ्री होता है। मेरे नाम पे अगर आपसे कोई पैसे की डिमांड करता है, पैसे मांगता है, आप समझ जाना वो नकली है, फेक है, वहां से निकल जाना है। इसलिए मैं कहता हूँ कहीं और से टेलीग्राम ज्वाइन ही नहीं करना, डिस्क्रिप्शन में जाना, डिस्क्रिप्शन में जो लिंक मिलेगी बस वहीं से ज्वाइन करना है। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की प्रेडिक्शन के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.